तो लास्ट क्लास में हमने देखा था आपका CONNECTIVE TISSUE, अभी हम देखेंगे आपका MUSCULAR TISSUE वाला पार्ट, जिसमें आपको तीन तरह की मसल्स यहाँ बताए जाएंगे, striated muscles, non striated muscles और कार्डियक मसल्स। तो चलिए देखते हैं। लिखा है कि muscular tissue consist of elongated cells also called as muscle fibers and this tissue is responsible for the movement in our body. तो हमारी बॉडी में मूवमेंट के लिए जो TISSUE चाहिए होता है वो हमारा होता है MUSCULAR TISSUE, जो कि मूवमेंट में मदद करता है या फिर हेल्प करता होता है। नेक्स्ट देखते हैं यह क्या है, muscle contain special protein called contractile protein which contract and relax to cause movement. मतलब मसल्स के अंदर आपकी ऐसी प्रोटीनें मिलती हैं जो कि आपकी कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होती हैं, जो कि आपकी कॉन्ट्रैक्शन करती हैं, रिलैक्सेशन करती हैं और मूवमेंट को कोज करती हैं, ठीक है ना। क्योंकि मसल्स का काम आप देखना, आपके जो मसल्स हैं वो आपकी BONE के ऊपर लगी हैं, वो आपके कंट्रोल में है। आपके कंट्रोल मतलब आप उसको मोड़ सकते हो अपनी इच्छा के अनुसार, आपको जैसे चाहिए उस तरफ से मोड़ते हो। तो ये इसका मतलब ये होता है कि कॉन्ट्रैक्शन जो है वो मसल्स का है, बोन्स का नहीं होता। BONE तो जो है चिपकी रहती है बस मसल्स के साथ। तो मसल्स का आपका काम होता है मूवमेंट कराना और BONE के साथ लगे रहना। तो मतलब मसल मूवमेंट करती है, BONE उसके साथ मूव करती है। कुछ मसल आपकी ऐसी होती हैं जो आपकी बोन्स के साथ नहीं लगी होती हैं, वो भी अपना कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन करती हैं, वो अपना आपकी स्मूथ मसल्स कहलाती हैं। तो यहाँ देखो आपको तीनों तरह की मसल्स के बारे में बताया गया है आपको, स्ट्राइटेड, नॉन स्ट्राइटेड और कार्डियक मसल्स। आपके हार्ट की जो मसल होती है उसके बारे में बताया गया है। ये इनके डायग्राम्स दी गई हैं। इसके बाद हम यहाँ से शुरू करते हैं। इन्होंने नीचे लिखा है we can move some muscles by conscious will. कुछ मसल्स को हम अपनी इच्छा के अनुसार मोड़ सकते हैं, जो आपकी ऐसी होती है जिनको आप अपनी इच्छा के अनुसार मोड़ सकते हैं। They are voluntary muscles. Muscle present in our limb move when we want them and stop when we so decide. Such muscles are called voluntary muscle. तो आपसे पूछा जाएगा कि VOLUNTARY MUSCLES क्या होते हैं, तब आप कहोगे कि जिनको हम अपनी इच्छा, अपनी विल के अनुसार मोड़ सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग उसको चला सकते हैं, जो हमारे कंट्रोल में होती है। These are the voluntary muscles, ठीक है ना। लाइक आपके लिम्स जो होते हैं, हाथ होते हैं, आपके पैर होते हैं, ये, ये सारा आपकी इच्छा के अनुसार चलता होता है। तो यहाँ जहाँ जहाँ भी ऐसा है वहाँ पर पाए जाने वाली मसल्स आपकी क्या कहलाती है, वॉलंटरी मसल कहलाती है। फिर ऊपर इन्होंने लिखा है यहाँ पर कि and these muscles are also called as skeletal muscles. इन मसल्स को आप और क्या कहते हैं, skeletal muscles भी कहा जाता है, क्योंकि ये आपके स्केलेटन के साथ लगी होती है। As they are mostly attach to bone, क्योंकि ये BONE से अटैच होती हैं, and help in our body movement, ठीक है ना, क्योंकि बॉडी मूवमेंट और BONE के साथ में कनेक्टेड होते हैं, that's why they are called as skeletal muscle. तो मतलब जो आपके skeletal muscles होती हैं वही आपकी striated muscles होती हैं।
Under the microscope these muscles show alternate light and dark band. If I show you the diagram then you can see कि इनके अंदर आपको alternate dark band, light band, dark band, light band इस तरह से दिखाई देंगे, ठीक है ना। And alternate light and dark band और, और स्ट्राइशंस, तो इनको क्या कहते हैं, स्ट्राइशंस। तो इसी स्ट्राइशंस की वजह से आप इनको कहते हैं they are striated muscles. When stain properly, अगर इनको प्रॉपर स्टेन करेंगे तब आपको ऐसा दिखाई देगा, तो इसलिए हमको कहते हैं इनको striated muscles. As a result they are also called striated muscles. मतलब आपको ध्यान रखना है तीनों चीजें एक ही हैं, आपकी वॉलेंट्री वही है, स्ट्राइटेड वही है और आपकी स्केलेटल भी वही है। And the cell of this tissue are long, cylindrical, unbranched and multinucleate. तो इनकी जो सेल्स होती हैं वो लंबी लंबी होती हैं, इलोंगेटेड होती हैं, अनब्रांच्ड होती हैं, उनमें ब्रांच नहीं होती हैं, मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन पाई जाती है जिसमें कि बहुत ज़्यादा न्यूक्लियस देखने को मिलते होते हैं। तो these are your striated, striated muscles. एक बार इनका डायग्राम आप देख लीजिए। See as you can see in this diagram, यहाँ देख सकते हो आपके आपका जो striated muscles हैं आपकी वो किस तरह की होती हैं। देखो इस तरह से आपकी MUSCLES होती हैं जो बंडल्स बनाती हैं, बड़े-बड़े बंडल बनाती हैं जुड़ के, इसको कहते हैं फेसिकल्स। और उसके अंदर फिर आप देख रहे हैं ये इस तरह से स्ट्रक्चर होती हैं, मतलब जैसे कि पाइप, पाइप जैसे बहुत सारे लगे हुए दिखाई दे रहे होंगे ना आपको, ठीक है। तो इसमें भी आप अगर आप इसको, इसको एक को बाहर निकाल लोगे, मतलब ये देखो ये एक बंडल के अंदर से आप इसको बाहर निकाल लोगे तो इसको कहते हैं मायोफाइब्रिल। तो अगर आप इसका भी, इसको भी अगर थोड़ा अच्छे से जूम करके देख लोगे तो आपको ऐसे मिलेगा light band, dark, light band, dark band, light band, dark band, दिख रहा है, blue red blue red blue. मतलब if you properly stand, इन्होंने लिखा ना यहाँ पर कि आप पूरी तरह कलर करके देखोगे तो आपको इनके अंदर स्ट्राइशंस मिलेंगे, मतलब कि बैंड्स मिलेंगे, light dark light dark light dark. They are made up of the proteins, ये प्रोटीनों के बने होते हैं और ये आपके कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का काम करते हैं फाइनली, ठीक है ना। तो इस तरह से कुछ आपकी MUSCLES होती हैं, तो आपसे ज़्यादा इन्होंने बताया नहीं है। चलिए नेक्स्ट लिखा है कि the movement of food in the alimentary canal और the contraction and relaxation of blood vessels are involuntary movement. आपकी ब्लड वेसल्स का रिलैक्स करना, आपके एलिमेंट्री कैनाल जो फूड पाइप है उसमें फूड का ट्रांसपोर्ट, उसमें कॉन्ट्रैक्शन होना, वो आपका कौन करती है, एक दूसरी तरह की मसल करती है जो होती है आपकी INVOLUANTRY MUSCLES, ठीक है। INVOLUNTARY MUSCLES इनवॉलेंट्री मूवमेंट करती हैं जिससे कि जो फूड है आपका वो आगे की ओर जाता रहता है, और they are under the control of the brain also, automatic autonomous control के अंडर कंट्रोल होती है। We can not really start them और stop them simply by wanting to do so. मतलब आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप जो है ब्लड वेसल को आप अपनी इच्छा से छोटी कर लें, अपनी इच्छा से ब्लड वेसल को बड़ी कर लें, ऐसा नहीं आप कर सकते, है ना।
तो वो आपकी मसल आपके कंट्रोल में नहीं होती हैं, पर वो ब्रेन के कंट्रोल में रहती हैं। We can not really start them और stop them simply by wanting to do so. Something smooth muscles, इनको हम क्या कहते हैं, स्मूथ मसल्स भी कहते हैं। इनको हम क्या कहते हैं, स्मूथ मसल्स भी कहते हैं और INVOLUANTRY MUSCLES भी कहते हैं, ठीक है। Control such movements and they are also found in the iris of the eye. आपकी जो आँख की जो पुतली जिसको बोलते हो आप, आइरिस ऑफ द आई, जो कंट्रोल करती है लाइट का अंदर आना, लाइट का बाहर जाना, कम लाइट आना, ज़्यादा लाइट आना, मतलब जब आप ज़्यादा में जाते हो तो वो छोटी हो जाती है, जब आप अंधेरे में आते हो तो बड़ी हो जाती है। तो वो आपके आइरिस ऑफ आई को भी कंट्रोल करती है आपकी स्मूथ मसल्स, वहाँ भी आपको स्मूथ मसल्स मिलती हैं। यूरेटर्स में मिलती हैं आपके smooth muscles. And the in bronchi of the lungs, lungs की जो ब्रोंकाई होती हैं उनमें आपको मिलती हैं स्मूथ मसल्स, ब्रोंकाई के अंदर आपको मिलती हैं स्मूथ मसल्स, ठीक है ना। And the cell are long with pointed end, इनकी जो सेल होती है पॉइंटेड एंड के साथ होती हैं। न्यूक्लियस जो है वो एक होता है, यूनी न्यूक्लिएट होती है, स्पिंडल शेप होती है। स्पिंडल शेप मतलब इस तरह से आप जो देख रहे हैं ये जो डायग्राम है, ये, ये आपकी सेल कैसी है, स्पिंडल शेप। स्पिंडल का मतलब होता है दोनों किनारों से पतली, बीच से मोटी, ऐसी यहाँ पर ये। और ये कोई इनका फिक्स पैटर्न नहीं है यहाँ पर कोई लगने का, बस ये smooth cells, smooth muscle form करने टाइम पर ऐसी स्पिंडल शेप सेल जो कि यूनी न्यूक्लिएट होती हैं आकर के एक साथ जुड़ी रहती हैं। जबकि आप ऊपर देख सकते हो striated muscles में आपको जो है तरीके से दिख रहा होगा, अगर आप ध्यान से देखने की कोशिश करें तो यहाँ दिखेगा आपको इस, इस तरह का बैंड दिख रहा है, लाइक इस तरह से, ठीक है ना। फिर एक और बैंड, फिर दोबारा एक और बैंड, ऐसा, मतलब वहाँ अल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड दिखाई देते हैं, ठीक है। स्ट्राइशंस जिनको कहते हैं, आप यहाँ इस डायग्राम में भी देख सकते हैं ऐसा, ठीक है ना। एक आपका लाइट बैंड है, फिर आपका डार्क बैंड है, फिर लाइट बैंड है, फिर डार्क बैंड है, फिर लाइट बैंड है, फिर डार्क बैंड है, ऐसा है। और फिर ये भी बंडल्स बना करके फिर एक बंडल पूरे कवरिंग के अंदर बंद रहता है, ठीक है ना। अगर आप एक बंडल को देखोगे तो उसके अंदर फिर एक बड़ी कवरिंग के अंदर बंद रहता है जिस, ठीक है, और फिर वो जा करके फिर फाइनली कई बंडल्स के साथ मिल करके एक मसल फॉर्म कर रहा होता है, ठीक है। चलिए next, they are also called unstriated muscles. ये अनस्ट्राइटेड मसल्स होती हैं। Why would they be called that? क्योंकि इनमें भाई कोई इस तरह का पैटर्न आपको अल्टरनेट पैटर्न नहीं देखने को मिलता। बनी होती हैं ये भी प्रोटीन्स की, ये भी प्रोटीन की बनी होती हैं, बट ये आपकी बनी होती हैं एक्टिन और मायोसिन नाम की प्रोटीन की, तो ये आपको अभी जानना नहीं है, बच्चे हो आप छोटे छोटे। नेक्स्ट है the muscle of the heart showing rhythmic contraction and relaxation. मतलब ये कह रहे हैं कि हार्ट की जो मसल होती है वो आपकी रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन शो करती होती हैं थ्रू आउट द लाइफ, पूरी ज़िंदगी बिना थके बिना रुके चलती रहती हैं। एंड दीज इनवॉलेंट्री मसल, देखो आपकी हार्ट की मसल भी आपके कंट्रोल में नहीं होती हैं। हार्ट की मसल आपके कंट्रोल में थोड़ी होती हैं, वो तो अपने आप चलता रहता है, बंद होता रहता है खुद ही, ठीक है ना। कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन खुद ही करता रहता है। पर heart muscle cell cylindrical branch और यूनिन्यूक्लिएट। अब ध्यान से सुनना, देखने में तो आपको लगेगा कि हार्ट की मसल आपकी striated muscle के जैसी है, परंतु यहाँ आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो striated muscle है वो आपकी ब्रांच नहीं होती, ये आपकी कैसी होती है, ब्रांच होती है, सिलेंड्रिकल होती हैं, यूनिन्यूक्लिएट होती हैं। वहाँ कैसे होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएट होती हैं। ऊपर आपको देखने में जो लग रही होगी ना उनके जैसी, पर ये नहीं है, ये ब्रांच्ड हैं, कुछ सिमिलरिटी होती हैं पर ये ब्रांच होती हैं, वो ब्रांच नहीं होती। वो मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं स्ट्राइटेड मसल, ये आपके कैसे होते हैं, यूनी न्यूक्लिएट कंडीशन होती है, सिलेंड्रिकल होती है, ठीक है। और ये इनवॉलेंट्री हैं, जबकि स्ट्राइटेड मसल आपकी वॉलेंट्री कंट्रोल में होती हैं, वॉलेंट्री कंट्रोल है उनका, उनको आप कंट्रोल करते हो। हार्ट की मसल को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, पर हार्ट की मसल इनवॉलेंट्री तो है लेकिन स्मूथ मसल की जैसी नहीं होती, ठीक है। It look like something striated muscle, पर थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है इसमें। तो हार्ट की मसल को हम कहते हैं cardiac muscle, cardiac muscle, striated muscle, non striated muscle. ये तीनों की तीनों में इन्होंने यहाँ एक टेबल बना के दी है, आपको इसमें फिल करना है कि number of nuclei striated muscle में मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन होती है, स्मूथ मसल यूनी न्यूक्लिएट होती है, इसमें यूनी न्यूक्लिएट होती है। पोजीशन न्यूक्लियस की वहाँ तो मल्टी न्यूक्लिएट अलग अलग जगह पर होती है, यूनी न्यूक्लियस में सेंटर पे हो रही है, और इसमें भी आपको दिख रहा है जो पार्टीशन है उसके सेंटर पे हो रही है, ठीक है, बी इस टाइप के। नेक्स्ट है नर्वस TISSUE. नर्वस TISSUE होता है आपका जो न्यूरॉन बना, जो आपका ब्रेन वाली, जो आपका सेंसेशनल जो पार्ट है आपका बॉडी का, उसको फॉर्म करता होता है, जहाँ से आप स्टिमुलस लेते हो, जहाँ से आपको पता चलता है। जैसे मान लो आपको हवा फील हो रही है, या फिर आपको जलना फील होता है, या फिर चुभता है, जो भी कुछ सेंस होता है, दिखता है, सुनता है, जहाँ जहाँ भी ऐसा सेंसेशनल पार्ट है वहाँ आपको क्या होता है, वहाँ आपका नर्वस TISSUE पाया जाता है, ठीक है। नर्वस TISSUE आपका स्पेशल तरह की सेल से बना होता है, जैसे कि हमको पता है सेल वाले चैप्टर में एक डायग्राम दिया गया था छोटा सा, तो वो स्पेशल तरह की सेल्स होती हैं उनको कहलाते हैं न्यूरॉन, उनको कहते हैं न्यूरॉन्स, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, पहले हम थोड़ा थोड़ा डिफरेंस इनके बारे में एक बार और देख लेते हैं, स्ट्राइटेड मसल नॉन स्ट्राइटेड में डिफरेंस देख लेते हैं, उसके बाद हम देखते हैं न्यूरॉन्स को। तो यहाँ आपको मिल जाएगा जो कि आपका डिफरेंस है इन तीनों तरह की मसल्स में। अगर आपको लिखने को आए पेपर में तो आप इस तरह से लिख सकते हैं कि भाई पहले वाली जो आपकी ये है इनको कहते हैं कोल्ड, एंड इनको पहले वाली जो मतलब जो स्ट्राइटेड होती हैं आपकी स्ट्राइटेड स्ट्रिप्ड मसल भी कहलाती हैं, क्योंकि इनमें लाइट और डार्क बैंड्स मिलते हैं देखने के लिए। एंड कॉल्ड VOLUNTARY MUSCLES, क्योंकि ये आपकी अपनी इच्छा के अनुसार चलती हैं। इनको स्केलेटल कहते हैं क्योंकि स्केलेटन के साथ जुड़ी होती हैं, ठीक है ना। स्ट्रक्चर आप इनकी देखोगे सिलेंड्रिकल है, अनब्रांच्ड है, न्यूक्लियस के नाम पर मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन है, फाइबर्स जो है वो बंडल में अरेंज होते हैं और डार्क और लाइट बैंड देखने को मिलते हैं। लोकेशन इनकी बात करोगे तो लिम्स में होती है, टंग में होती है, बॉडी में होती है, फेस, नेक, हर जगह होती है, जहाँ जहाँ आप अपनी इच्छा से हिला सकते हैं। And working contract quickly but can't remain contracted for a long, so get fatigue. अगर आप इसको एक साथ मान लो आप अपने हाथ में एक पत्थर उठा के रखो एक साथ एक ही पोजीशन में, या फिर आप जिम जा रहे हो तो आप एक पोजीशन में रखोगे तो ये थक जाती हैं, फैटिक हो जाती हैं। इस तरह अगर आप स्मूथ मसल में जाओगे तो they are called as non striated muscles as they do not show light dark band show नहीं करते हैं। कार्डियक कॉल्ड सॉरी इनको कहते हैं INVOLUANTRY MUSCLE क्योंकि हमारी इच्छा से काम नहीं करते हैं।
इनकी शेप स्पिंडल शेप होती है, यूनिन्यूक्लिएटेड कंडीशन होती है, फाइबर अरेंज होते हैं शीट्स की फॉर्म में, डार्क बैंड नहीं होते, लाइट बैंड नहीं होते। लोकेशन देखने को मिलेगी इसकी आइरिस में, यूरेटर में, ब्रोंकाई में, एलिमेंट्री कैनाल में, ब्लड वेसल्स में। वर्किंग की बात करते हो तो स्लोली कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, इतना तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते इतना तेज़ी से आपके हाथ पैर मूव करते हैं, ठीक है ना। और ये ज़्यादा देर तक कॉन्ट्रैक्ट लेस रह सकती हैं। सो don't get be fatigue, थकती भी नहीं है, और ये कॉन्ट्रैक्शन हुए हुए थकती भी नहीं, ठीक है ना, थकान भी नहीं होती है इनको। एंड लास्ट है आपकी कार्डियक मसल, मतलब ये आपकी ब्रांच होती है, देखो इनमें दोनों में अंतर है। स्ट्रक्चर इनकी कैसी है, स्ट्राइटेड और नॉन स्ट्राइटेड के बीच की स्ट्रक्चर है इनकी, ठीक है ना, पर ये कैसी है, इनवॉलेंट्री होती हैं। And these muscles show rhythmic contraction relaxation throughout the life, पूरी जिंदगी ये ऐसे ही कॉन्ट्रैक्ट और करती रहती हैं। छोटी होती हैं, सिलेंड्रिकल शेप की होती हैं, ब्रांच होती हैं, यूनिन्यूक्लिएट होती हैं। फाइबर जो है तो इनके नेटवर्क बना के रखते हैं, फेंट हल्के फुल्के डायरेक्ट डार्क और लाइट बैंड दिखाई देते हैं। ये कहाँ मिलती हैं, हार्ट की वॉल में मिलती हैं। काम है इनका वही कॉन्ट्रैक्शन करना और रिलैक्सेशन करना। They do not get fatigue, ये तो थकती ही नहीं है, मतलब ये तो तमाम जिंदगी आपकी पूरी उम्र, अगर एक आदमी सौ साल जीता है तो उनका काम वही है, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन कॉन्ट्रैक्ट, ये नहीं थकती हैं, ठीक है ना। तो ये फैटिक जो होती हैं, थकती जो है आपके striated muscles होती हैं, उनमें थकान आ जाती है। अब हम देखते हैं न्यूरॉन वाले पार्ट को कि इन्होंने क्या बताया उसमें। तो आपको पता है पीछे इन्होंने थोड़ा सा न्यूरॉन के बारे में लिखा था। इन्होंने लिखा था कि भाई जब स्टिमुलस आपकी बॉडी में आता है, कोई स्टिमुलस आने का मतलब ये होता है, जैसे मान लो कि अगर आपको, आप कुछ देख रहे हैं, सपोज करो ये आपकी आई है, मान लो यहाँ पर, इससे आप जो है अच्छी नहीं है देख लेना बस, इससे ये इससे आप जो है देख रहे हैं इधर कहीं पता नहीं कहाँ, और इससे जो भी सेंसेशन जाएंगी वो आपके कहाँ जाएंगी, ब्रेन के पास जाएंगी पीछे, ठीक है। ये आपकी आई इधर देख रही थी कहीं, और इसने क्या किया, कुछ देखा और वो सेंसेशन जो है इन्होंने पीछे यहाँ भेजी। ये कहाँ भेजते हैं, सी एन एस के पास भेजते हैं। सी एन एस होता है आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी ब्रेन, और स्पाइनल कॉर्ड होती है आपके पीछे। उसके बाद ब्रेन जो है एक्शन लेता है और उसके बाद ये सूचना जो है आपके इफेक्टर ऑर्गन को भेजी जाती है। इफेक्टर ऑर्गन मतलब जो भी काम करेगा इसके रिस्पॉन्स में। लाइक अगर मान लो इसने देखा, आपकी आई ने देखा कि यहाँ कोई इंसेक्ट है बैठा हुआ और इसको हटाना है इंसेक्ट को ना, तो ये सूचना जो है इन्फॉर्मेशन आपकी कहाँ भेजेगी, ब्रेन को। ब्रेन क्या करेगा, इफेक्टर ऑर्गन के पास भेजेगा। अब ये जो गया है, जिससे गया है, ये जहाँ पहुँचा है यहाँ, जिसके द्वारा वापस इफेक्टर ऑर्गन के पास है वो, ये सारा कुछ सेंसरी, ये सेंसरी न्यूरॉन है जो सेंस करते हैं, ये मोटर न्यूरॉन है जो आपका काम करते हैं, ठीक है ना। जहाँ ब्रेन है यहाँ भी न्यूरॉन ही है। पूरा ये सिस्टम, सेंसरी सिस्टम जो आपका ये बना हुआ है, ये आपका स्टिमुलस लेता है, उसके रेस्पॉन्स में ट्रांसमिट करता है, वेरी रैपिडली एक जगह से दूसरी जगह पर भेजता है इन्फॉर्मेशन को। तो किसके थ्रू भेजता है? नर्व सेल के थ्रू भेजी जाती हैं सारी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो जैसे यहाँ लिखा है कि भाई then transmitting the stimulus very rapidly from one place to another within body and the brain, spinal cord and nerve cell are all composed of the nervous tissue. सारे के सारे आपके नर्वस TISSUE के बने होते हैं। देखो ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड ये दोनों सीएनएस हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का हिस्सा होते हैं, वो स्पाइन नर्वस TISSUE के बने होते हैं। The cell of this tissue are called nerve cell. इनको क्या कहते हैं? नर्व सेल कहते हैं। A neuron consist of a cell body with in with a nucleus. एक न्यूरॉन जो होता है उसमें एक सेल बॉडी होती है और एक न्यूक्लियस होता है। तो हम अभी डायग्राम को इसके एक एक करके पॉइंट वाइज देखेंगे। तो पहले आप डायग्राम ही देख लीजिए, फिर पढ़ लेंगे। पहले यहाँ देखो क्या है कि एक डायग्राम है, देखो ये आपके सामने जो डायग्राम बना हुआ है ये मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन बनी हुई है। कैसी कंडीशन बनी हुई है? मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन बनी हुई है, मतलब मल्टी, सॉरी माय गॉड, ये आपके सामने जो बना है मल्टीपोलर टाइप का डायग्राम बना हुआ है। कैसे बना हुआ है? मल्टीपोलर डायग्राम बना हुआ है। वरना ऐसा भी होता है कि ये जो जो निकले हुए हैं ना इधर इसमें, ये दो दो भी होते हैं, मतलब किसी किसी में एक एक होता है, मतलब वो बाईपोलर होते हैं, कहीं एक होता है वो यूनिपोलर होता है। तो इस तरह टाइप्स ऑफ आपके इसके होते हैं। तो ये आपका जो सबसे कॉम्प्लेक्स टाइप का है, इसको कहते हैं बाई सॉरी मल्टीपोलर न्यूरॉन। तो इसमें आप देख सकते हैं कि एक ये ऊपर वाला हिस्सा कहलाता है सेल बॉडी, ये कहलाता है सेल बॉडी। सेल बॉडी में आप देख रहे हैं कि एक न्यूक्लियस है, इसके सेंटर पे बड़ा सा न्यूक्लियस है, ये ये आपका न्यूक्लियस, ठीक है। फिर आप देख रहे हैं इससे कुछ निकली हुई स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, जैसे कि इनको बोलते हैं डेंड्राइट्स, ये डेंड्राइट्स होते हैं, ठीक है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि इसके अंदर हमने यहाँ पर डॉट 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 लगे हैं, इसका साइटोप्लाज्म है, क्योंकि एक सेल है इसके अंदर साइटोप्लाज्म तो होगा ही, मोस्ट ऑब्वियस बात है कि यहाँ साइटोप्लाज्म तो होना ही है, सेल है, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें भी होंगी जो भी यूकैरियोटिक सेल में होती है सब होता है। और साथ ही साथ यहाँ लिखा है निसल बॉडीज, तो भाई निसल बॉडी जो होती हैं इसकी राइबोसोम और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होती हैं उनको कहते हैं निसल बॉडीज। ये निसल बॉडीज यहीं यहीं मिलती हैं, सेल बॉडी में मिलती हैं या फिर डेंड्राइट्स में मिलती हैं, यहाँ पर नीचे नहीं मिलती, एक्सोन में नहीं जाती, ठीक है। फिर नीचे देखेंगे सबसे बड़ा इसका जो उभार सा, सबसे बड़ा जो प्रोसेस है इसको कहते हैं एक्सोन। ये लंबा सा क्या कहलाता है? एक्सोन कहलाता है। इस एक्सोन में अगर आप देखोगे तो मान लो, अगर मान ले हम कहें कि भाई यहाँ एक बना के देखते हैं कि एक सेकेंड ना, ये मान लो आपका एक एक्सोन है, तो इस एक्सोन में इसके ऊपर यहाँ इस तरह से कवरिंग चढ़ी होती है।
ये कवरिंग चढ़ी होती है यहाँ पर इस तरह से इसके ऊपर। इसमें क्या होता है कि जो फैट, ये फैट की कवरिंग होती है और ये पूरे पे लगातार कॉन्टिन्यूस नहीं होती, ठीक है। कुछ सेल्स हैं जो सेल इसको फॉर्म करती हैं, इस फैटी कवरिंग को फॉर्म करती हैं। It like a insulator की तरह काम करता है। और यहाँ से इसमें देखो आपको फील आएगा कि ये एक जैसे कि आपका शुगर केन होता है, ये बीच का पार्ट होता है इंटरनोड और ये कहलाता है नोड, फिर इंटरनोड, फिर नोड। तो मतलब ये पूरा बटा होता है नोड, इंटरनोड, नोड। इसमें नोड्स मिलती हैं, जहाँ नोड होती है वहाँ वो फैट की कवरिंग नहीं होती है, इंसुलेशन नहीं होता है, ठीक है। फाइनली जाकर के एंड एंड में इस तरह से आपकी एक स्ट्रक्चर फॉर्म करती है, उनको कहते हैं टीलोडेंड्रिया। तो आप ध्यान रखना कि इंफॉर्मेशन जो होती है वो इधर से आती है, डेंड्राइट की तरफ से आती है इंफॉर्मेशन, डेंड्राइट की साइड से इंफॉर्मेशन आती है, ठीक है। करंट की फॉर्म में जनरेट होती है इंफॉर्मेशन और यूँ चलती हैं और ये यूँ जाती हैं इस तरह से, ठीक है, आगे। और फिर ये जो टीलो टर्मिनल ब्रांचेज हैं जिनको टीलोडेंड्रिया कहा जाता है, ये किसी दूसरे न्यूरॉन के साथ उसके डेंड्राइट से अटैच होंगे। मतलब यहाँ एक और अटैच होगा, किसी दूसरे के डेंड्राइट जो होंगे वो यहाँ अटैच होंगे नीचे। आप बात समझ रहे हो? मतलब पहले वाले का पूंछ लाइक ए टेल यानी कि टर्मिनल एंड दूसरे वाले के डेंड्राइट से अटैच होता है इनसे, ठीक है। अब इन्फॉर्मेशन जो है एक से दूसरी, दूसरी, तीसरी, चौथी से पूरा एकदम बॉडी में आपकी लंबा सा जाल सा बना रहता है और इन्फॉर्मेशन यहाँ से ट्रैवल करती रहती है, इसके थ्रू ट्रैवल करती रहती है, ठीक है। तो और फाइनली ब्रेन को पहुँचती है, ब्रेन आपका वापस से ऑर्गन्स के पास पहुँचाता है, लेकर जाने का लेकर आने का काम इन्हीं का ही होता है। ब्रेन में भी आपके क्या मिलते होते हैं, यही मिलते होते हैं, ठीक है ना। ब्रेन के अंदर भी आपके क्या मिलते होते हैं, यही मिलेंगे, न्यूरॉन्स ही मिलते होते हैं, ठीक है। चलिए तो ये, ये एक बार पढ़ लेते हैं, ध्यान रखना यहाँ पर अगर आप सिंपल देखो तो आपकी बुक में जो सिंपल डायग्राम बना हुआ है तो सिंपल को में कुछ नहीं है। सेल बॉडी है, सेल बॉडी को हम कहते हैं साइटोन भी कह सकते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, साइटोन कहते हैं सेल बॉडी को। साइटोन के नीचे लगाया बड़ा सा एक्सोन, ठीक है ना। एक्सोन जाकर के टर्मिनल जाके टर्मिनल पर बटा हुआ है, इसमें टीलोडेंड्रिया, इनको कहते हैं टीलोडेंड्रिया, ठीक है ना। तो भाई टीलोडेंड्रिया फर्दर किसी डेंड्राइट से अटैच होते हैं, ठीक है। तो आपको एक सिंपल सा स्ट्रक्चर इसका बनाने के लिए आ जाता है पेपर में, वो आप अपनी बुक में जो डायग्राम दिया है उसी को लर्न करना, that is the simple diagram. और कुछ नाम cyton, cell body, axon, telodendria, dendrites, ठीक है, ये नाम आपको याद करने होते हैं। यहाँ देखते हैं लिखा क्या है कि लिखा है कि भाई इसमें क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है, न्यूक्लियस होता है, जिससे एक लंबा जो है which long thin like hair like part arises. Usually each neuron has a single long part, usually हर एक में एक सिंगल लॉन्ग पार्ट होता है, कॉल्ड द एक्सोन। जो सबसे लंबा होता है उसे क्या कहते हैं, एक्सोन कहते हैं। बहुत छोटे छोटे जो होते हैं वो उनको क्या कहते हैं, डेंड्राइट्स। जो छोटे छोटे होंगे they are called as dendrites. And an individual nerve cell may be up to a metre long. एक इंडिविजुअल नर्व सेल आपकी जो है वो एक मीटर लॉन्ग तक हो सकती है, up to a metre long. And many nerve fibre bound together by connective tissue makeup a nerve. सारे मतलब बहुत सारे नर्व फाइबर जुड़ करके क्या बनाते हैं, CONNECTIVE TISSUE के साथ मिलकर नर्व बनाते हैं, ठीक है।
The signal that pass along the nerve fibre is called nerve impulses. जो सिग्नल करंट की फॉर्म में जाते हैं उनको कहते हैं नर्व इंपल्स। ट्रेवल हो रही है। Nerve impulse allow us to move our muscles, मतलब जो इन्फॉर्मेशन आती है वो आपकी MUSCLES के पास आती है, फिर आप उन अपनी MUSCLES को उनके रेस्पॉन्स में मोड़ते हो, चलाते हो। And the functional combination of nerve and muscle tissue is fundamental to most animal. This combination enable animal to move rapidly in response to the stimulus. मतलब ये जो कॉम्बिनेशन है नर्व का मसल के साथ, ये आपको रैपिडली मूवमेंट करने में मदद करता होता है, हेल्प करता होता है, ठीक है। तो ये था आपका TISSUE वाला चैप्टर जो आपका यहाँ खत्म हो जाता है, ठीक है। एनसीईआरटी को पढ़ना, आपके पेपर एनसीईआरटी से ही आते हैं, क्वेश्चंस भी एनसीईआरटी से आ जाते हैं, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते। आप अंदर अंदर से पूरी थ्योरी पढ़ने की कोशिश करना, आप पढ़ना सीखें, आप एक एक लाइन पढ़ना सीखें, क्वेश्चंस कहाँ से बनते हैं ऐसे सीखें। नर्व इम्पल्स क्या होता है, किसके द्वारा ट्रेवल करता है, कहाँ पहुँचता है, मसल किसके रेस्पॉन्स में मूव करती हैं, इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ना। तो डायग्राम जो है उसको आप लर्न कर लीजिएगा, डिफरेंस आप याद कर लीजिएगा, मसल डिफरेंस जरूर पूछा जाता है, टेंडन्स क्या हैं, लिगामेंट क्या है, BONE का मैट्रिक्स किसका बना होता है, सेल को, BONE ऑफ सेल को क्या कहते हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपसे एक एक सवाल बन सकता है। तो इतना ही आज के लिए करते हैं, नेक्स्ट चैप्टर पे मिलते हैं फिर, ठीक है। अच्छे से पढ़ना बार बार, ओके।
आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आगे की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ये घंटी वाला बटन दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you so much.